आईपीएल 2021 को लेकर बड़ी खबर आ रही है। जी हां, आपको बता दें, इस बार आईपीएल 9 अप्रैल से 30 मई के बीच खेला जाएगा। वैसे तो इस बार चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस की टीम को जीत का प्रबल दावेदार माना जा रहा है, लेकिन इस बार दिल्ली कैपिटल्स की टीम भी चमत्कारी प्रदर्शन कर सकती है। आपको बता दें, हाल ही में इंग्लैंड के खिलाफ वनडे सीरीज के दौरान श्रेयस अय्यर चोटिल हो गए। अब श्रेयस की जगह विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी करेंगे। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो ऋषभ पंत कप्तानी के साथ साथ अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर दिल्ली कैपिटल्स की टीम को इस बार आईपीएल में चैंपियन बना सकते हैं। ऋषभ पंत के बारे में यह भी कहा जा रहा है कि आईपीएल के बाद वह टीम इंडिया की कप्तानी कर सकते हैं। आईपीएल 2021 में अगर ऋषभ पंत दिल्ली कैपिटल्स की टीम को चैंपियन बनाने में कामयाब रहे तो आईसीसी T20 वर्ल्ड कप के लिए ऋषभ पंत भारतीय टीम के भी कप्तान बन सकते हैं। हालाँकि देखा जाए तो ऋषभ पंत के अलावा पृथ्वी शॉ, अजिंक्य रहाणे, शिखर धवन, शिमरान हेटमायर और स्टीवन स्मिथ जैसे दिग्गज बल्लेबाज दिल्ली कैपिटल्स की टीम में मौजूद हैं, जो अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर किसी भी मैच का रुख मोड़ सकते हैं। लेकिन खास तौर पर दिल्ली कैपिटल्स के फैंस की निगाहें टिकी रहेगी ऋषभ पंत पर। आपको बता दें, ऋषभ पंत की तूफानी बल्लेबाजी की वजह से आईपीएल में Rohit शर्मा और Virat कोहली जैसे दिग्गज कप्तान भी थर थर कांप रहे हैं। दिल्ली कैपिटल्स की टीम में ऋषभ पंत इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जो मात्र 25 से 30 गेंद की पारी में शतक लगाने की क्षमता रखते हैं। आईपीएल 2021 की तैयारियों में जुटे ऋषभ पंत जमकर मैदान पर पसीना बहा रहे हैं। ऋषभ पंत की तूफानी बल्लेबाजी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अभ्यास मैच के दौरान कई शानदार छक्के जड़े।